अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel Aaisha's cake delight. आज मैं फिर से एक बार आपके साथ स्क्वायर शेप में cocomelon theme शेयर करूंगी। ये cocomelon theme भी सेम कस्टमर की है जो मैंने आपके साथ पहले शेयर की है। हमारे यहाँ पर इंसी विंसी प्ले गार्डन है जहाँ पर बच्चों के बर्थडे सेलिब्रेट किए जाते हैं। बर्थडे सेलिब्रेशन के लिए cake उनकी तरफ से गिफ्ट होता है, पर जब मैंने उन्हें कहा कि हम कोई भी थीम cake भी आपको बनाकर दे सकते हैं, तो उन्होंने पहली cocomelon की ऑर्डर दी थी।
वो
cake बॉय के बर्थडे के लिए था, तो उस पर हमने ब्लू क्रीम को अप्लाई किया था। आज की थीम हमारी बेबी गर्ल के लिए है, इसलिए यहाँ पर हमने पिंक कलर से डेकोरेशन की है। एक ही दिन मुझे दो cake के ऑर्डर आए थे, दोनों भी थीम cake ही थे। एक जंगल थीम cake था और एक ये cake cocomelon theme में है।
और
तो हमने यहाँ पर लेयरिंग करना नहीं बताया है क्योंकि मैंने दोनों cake की लेयरिंग बताना मुझे भी पॉसिबल नहीं था, इसलिए अच्छी तरह से शार्प एजेस आने तक मैं यहाँ पर cake को फिनिशिंग दे रही हूँ। आपको हमेशा बताती हूँ कि मैं यहाँ पर कम क्रीम से ही फिनिशिंग करती हूँ, इसलिए यहाँ पर थोड़ा एक्स्ट्रा टाइम लगता है हमें फिनिशिंग करने के लिए। और वैसे भी स्क्वायर शेप, रेक्टेंगल शेप देने के लिए थोड़ा एक्स्ट्रा टाइम लगता ही है।
और
यहाँ पर मैं कुछ स्प्रिंकल्स को ऐड कर रही हूँ। इस तरह से स्प्रिंकल्स लगाने के बाद यहाँ पर मैंने आपको वज़न भी बताया है। यहाँ पर एक किलो पचास ग्राम हमारा cake बन चुका है। मैंने हमेशा बहुत सारे वीडियो में बताया है कि इन टॉपर्स को हम घर पे कैसे तैयार कर सकते हैं। मैंने बहुत सारे वीडियोस में बताया है कि इन टॉपर्स को हम खुद कैसे तैयार कर सकते हैं। और अगर आपने अगर आ, मेरी चैनल पर अभी तक विज़िट नहीं किया है और पहली बार देखते हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएं, जिससे इस तरह के आने वाले नए नए थीम cake आपको सबसे पहले देखने के लिए मिल जाए। घर पर ही आसानी से अपने बच्चों के लिए, अपने भाइयों के लिए या बहनों के लिए हम इस तरह से घर पर ही आसानी से cake और वो भी थीम cake बना सकते हैं। इसके साथ बनाया हुआ जंगल थीम cake भी मैं जल्द ही अपलोड करूंगी और उसके लिए जो मैंने स्टोन बनाए हैं उनकी भी वीडियो मैं सेपरेटली आपके लिए तैयार करूंगी, जिसकी वजह से आपको भी एक नई क्रिएटिविटी जानने को मिलेगी, जिसे मैंने अपने तरीके से बनाना बताया। वीडियो पसंद आती है तो अपने फैमिली के साथ ज़रूर शेयर करें और लाइक शेयर सब्सक्राइब करें।
है।
Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।